हावरुफिक्स सैमसंग जेसीक्स प्लास कॉल डिस्प्ले नॉट शोविंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वागर अब सभी का तिकराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि केसे आप जो है अपने सैमसंग के पर ठीक इस तरी के प्रॉब्लम यहां प्राब्लम यहां पर हो रहा है तो अगर दोस्तों आपको भी यह प्रउब्लम हो रहा है तो इस वीडियो को अन-दोध देखेगाänder औरे उ lesij करना है वीडियो शुरू करने से पहले आगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चलिए वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपको करना की आए आप दोस्ते एक बार मॉबाइल को रिस्टार्ट करके देखे ठीक है अगर रिस्टार्ट से कम बन जाते हैं तो ठीक है अगर restart करने के बाद भी दोस्तो problem solve न हो रहा है तो जाएए दोस्तो अपने mobile के setting पर setting पर जाने के बाद दोस्तो आपको यहाप कर अपर SHP पर प्लियर डहरा पर क्लिक करते हुए OK कर देना है data clear करने के बाद दोस्तों आपको जाना है permissions पे और सारे permissions allow कर देना है सारे permissions allow करने के बाद दोस्तों आप अपने device को restart करें और check करके देखे solve हो चुका होगा आपका problem ठीक है और Samsung की device में दोस्तों कुछ इस तरीके का interface का setting भी होते है ठीक है तो ट्री दोस्तों पर क्लिक करते हुए setting पर जाएंगे और यहां पर दोस्तों कॉल बेग्राउंड पर जाके layout चेक करेंगे layout दोस्तों कुछ इस प्रकार से भी आप set कर सकते ठीक है layout दोस्तों आप अपने हिसाब से set कीजिए और यहां पर आप देखे चाहिए call display while using apps तो इसको भी आप यहां पर set कीजिए full screen चाहिए call pop-up चाहिए या फिर mini pop-up चाहिए ठीक है तो इस तरीके से आप यहां पर set कर सकते अगर आप यह सब setting set कर देते तो अच्छे से काम कर जाएगा problem solve हो जाएगा by any chance अगर आपको problem आते है तो आप जाए आपने mobile के setting पर setting पर जाके दोस्तों आपको scroll down करना है software update पर क्लिक करने और mobile software update कर देना है mobile software update करते हुए दोस्तों आपको problem solve हो जाएगा by any chance software update के बाद भी problem आ रहा है तो आप दोस्तों mobile पर default यहां पर कुछ application यूज़ करना होगा जैसे की default डाइलर true color तो true color को ऐसे default डाइलर आप यूज़ कीजिए तो इससे काम बन जाएगा कुछ दिन के लिए ठीक है जब तक कि next software update नहीं आते तब तक आपको यूज़ करना है next software update में 100% solve हो जाएगा problem तो इस तरह के से call display not showing problem fix कर सकते हैं उम्मीद करते हैं आपको यह वीडियो पसने आओगा thanks for watching